Welcome back to my YouTube channel paper hacker. अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, चलिए हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर आपका था ट्वेंटी टू, ठीक है, ट्वेंटी टू, जिसमें हमने मीजोमरिक इफेक्ट, ठीक है, मीजोमरिक इफेक्ट और इंडक्टिव इफेक्ट, इंडक्टिव इफेक्ट को हमने एक्सप्लेन कर दिया है। ठीक है, अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रोमरिक इफेक्ट। ठीक है, थर्ड पॉइंट क्या है आपका, इलेक्ट्रोमरिक इफेक्ट। ठीक है, तो इलेक्ट्रोमरिक इफेक्ट क्या होता है, इसमें इलेक्ट्रॉनों का ही ट्रांसफर होगा। कब, अब तक क्या था, केवल सिंगल बॉन्ड था, लेकिन उसमें इलेक्ट्रॉन क्या हो रहे थे, शिफ्ट हो रहे थे एक एटम से दूसरे एटम की ओर। लेकिन अब क्या होगा, ये कब जनरेट होगा, जब किसी एटम में दो मालिक, दो परमाणुओं के बीच में आपका, किसी मॉलिक्यूल में दो परमाणुओं के बीच में दो या दो से अधिक बॉन्ड, कहने का मतलब है दो हो या तीन बॉन्ड अगर आपके प्रेजेंट है तभी क्या होगा, पाई इलेक्ट्रॉन एक एटम से दूसरे एटम की ओर क्या होंगे, शिफ्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो यही शिफ्टिंग आपकी क्या कहलाएगी, इलेक्ट्रोमरिक इफेक्ट। क्या कहलाएगी, इलेक्ट्रोमरिक इफेक्ट कहलाएगी। ठीक है, देखो क्या कह रहे कह रहे हैं यही एक अस्थायी प्रभाव है। कैसा है आपका, टेम्परेरी प्रभाव है। ठीक है, कैसा, टेम्परेरी प्रभाव है। ठीक है, ये किसी अन्य रिएजेंट या अभिकारक की उपस्थिति में ही ये जनरेट होगा और उसके होते ही ये कैसा हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये कैसा है आपका, अस्थायी प्रभाव है। कौन सा, इलेक्ट्रोमरिक। ठीक है, मीजोमरिक जो प्रभाव था और आपका प्रेरक प्रभाव था, ये दोनों कैसे प्रभाव थे, ये आपके थे स्थायी प्रभाव। कैसे थे, स्थायी प्रभाव। ठीक है, किसी मॉलिक्यूल में ये प्रेजेंट रहते थे जब भी कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम लगा होता था। कह रहा है इनमें इलेक्ट्रॉन का विस्थापन उन अणुओं में होता है जिनमें एक से अधिक बंध होते हैं। कितने होंगे, एक से अगर अधिक बंध है किसी अणु में तो उसमें क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनों का विस्थापन हो जाएगा और ये प्रभाव आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अगर हम बात करें carbon double bond oxygen, carbon double bond oxygen, तो इसमें जो पाई बॉन्ड है, ठीक है, इसमें क्या होंगे, ये इलेक्ट्रॉन किधर चले जाएंगे, इस पे शिफ्ट हो जाएंगे, इस पे कैसा आ जाएगा माइनस का, इस पे कैसा आ जाएगा आपका प्लस का। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की, इसमें इलेक्ट्रॉनों का पूरी तरह से ट्रांसफ़र हो जाता है। ठीक है, ऐसा नहीं है पार्सली, पूरी तरह से ट्रांसफ़र हो जाते हैं इलेक्ट्रॉन। ठीक है, ये डबल बॉन्ड वाले। और यहाँ पर क्या है, कार्बन कार्बन के बीच में आपका ट्रिपल बॉन्ड है, तो इसमें से एक बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएंगे, इस वाले कार्बन पे, तो इस पे माइनस का और इस पे कैसा आ जाएगा आपका प्लस का चार्ज आ जाएगा। कार्बन कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में क्या है, ट्रिपल बॉन्ड, तो इसी इसमें भी आपका एक बॉन्ड कहाँ चला जाएगा, नाइट्रोजन पे, और यहाँ पर क्या आ जाएगी, इलेक्ट्रॉनों की कमी आ जाएगी। ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉनों को ट्रांसफर हो रहा है, इसी को हम कहते हैं इलेक्ट्रोमरिक प्रभाव। ठीक है, कब होता है? जब परमाणुओं के बीच में दो या तीन बंध हों, ठीक है। कह रहा है इस प्रभाव में साझा वाले इलेक्ट्रॉन का युगल पूर्ण रूप से किसी एक ही परमाणु पर चला जाता है, पूरी तरह से किसी एक परमाणु पर चला जाएगा। कौन? साझा वाले इलेक्ट्रॉनों का युगल या युग्म, ठीक है, किसका? साझे वाले इलेक्ट्रॉनों का युग्म या पेयर कहाँ चला जाएगा? किसी एक परमाणु पर पूरी तरह से ट्रांसफर हो जाएगा। जैसे देख लो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड है। अब देखो ये इसमें जो डबल बॉन्ड है इसमें एक बॉन्ड क्या होगा, किसी एक परमाणु पर, ऑक्सीजन पर चला जाएगा। कहाँ चला जाएगा? दोनों इलेक्ट्रॉन कहाँ आ जाएंगे आपके? ऑक्सीजन पर आ जाएंगे। और इस पर कैसा आ जाएगा आपका? माइनस चार्ज आ जाएगा। कार्बन पे कैसा आ जाएगा आपका? प्लस का चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन कहाँ शिफ्ट हो रहे हैं? डबल बॉन्ड वाले ऑक्सीजन पर पूरी तरह से दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन पर चले गए हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है। इसकी विशेषताएं क्या होती हैं, प्रॉपर्टीज। नंबर एक कह रहा है यह एक अस्थायी प्रभाव है। कैसा है? टेम्परेरी प्रभाव है, यानी कि क्रिया शुरू हो जाने पर, क्रिया शुरू हो जाने पर ही अस्तित्व में आता है। जब आपकी रिएक्शन शुरू होगी जब ये आपको देखने को मिलेगा। रिएक्शन खत्म, ये प्रभाव की खत, ये प्रभाव भी आपका कैसा हो जाएगा? खत्म हो जाएगा। तथा क्रिया समाप्त हो जाने पर समाप्त हो जाता है, ठीक है। क्रिया के खत्म होने पर ये भी कैसा हो जाएगा आपका? खत्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। इसे ये तीर आप देख रहे हो इस तरह का सिंबल के द्वारा प्रदर्शित करते हैं, यानी कि अभी हमने देखा था कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में जो डबल बॉन्ड था इसको हम किस तरह से प्रदर्शित करेंगे? इस तरह से, ये तीर, यानी कि इलेक्ट्रॉन को कहाँ ले जाएगा? ऑक्सीजन की तरफ ले जाएगा। तो हम इसको इस तीर से द्वारा, तीर के द्वारा प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, इसको इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव को। थर्ड पॉइंट कह रहा है इस क्रिया में पाई इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर उस दिशा में होता है जिससे क्रिया की जिससे क्रिया की गति में सहायता मिले। तो पाई इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर कहाँ होगा? जिससे क्रिया की गति में सहायता मिले, यानी कि क्रिया हमारी जल्दी हो सके, ठीक है। फोर्थ कह रहा है इसे ई से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं इसको? कैपिटल ई लेटर से हम इसको प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव के प्रभाव प्रकार, इसके कितने प्रकार होते हैं वो हमें जानना है, ठीक है। टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। तो इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट के आपके इंडक्टिव इफेक्ट की तरह दो प्रभाव होते हैं, प्लस ई प्रभाव होता है, दूसरा कौन सा होगा आपका? इलेक्ट्रोमेरिक के भी इसके दो प्रकार होते हैं, एक होता है आपका प्लस ई प्रभाव, दूसरा होता है आपका माइनस ई प्रभाव, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्लस ई प्रभाव की। किसकी? प्लस ई प्रभाव, यानी कि प्लस ई इफेक्ट। कह रहा है जब पाई इलेक्ट्रॉन, कौन से पाई इलेक्ट्रॉन यानी कि डबल बॉन्ड वाले इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर उस अणु पर होता है जिस पर कोई आपका रिएजेंट, कौन रिएजेंट जिसे हम कहते हैं अभिकारक नहीं, नहीं अभिकारक तो रिएक्टेंट कहलाता है, जिसे हम क्रियाकारक कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रियाकारक, यानी कि जो क्रिया की स्पीड को बढ़ा देता है, ठीक है, क्रिया करा, कराने में सहायता करता है, वही क्या कहलाता है आपका? रिएजेंट कहलाता है। आकर जुड़ता है, कहाँ जुड़ता है? जिस परमाणु पर हम, जिस अणु पर आकर ये जुड़ता है, वही क्या होगा, तो उसे हम क्या कहते हैं? ई प्लस ई इफेक्ट कहते हैं। जब पाई इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर उस अणु पर होता है या उस परमाणु पर होता है जिस पर रिएजेंट आपका आकर जुड़ता है, तो इस प्रभाव को हम क्या कहते हैं? प्लस ई प्रभाव कहते हैं। जैसे कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, ये आपका क्या है? एक रिएजेंट है, ठीक है। तो ये इस वाले कार्बन पे भी लग सकता है, इस वाले कार्बन पे भी लग सकता है, ठीक है। तो अगर इस इस वाले कार्बन पर लगेगा तो कब लगेगा भाई? यहाँ पर इलेक्ट्रो रिएजेंट है, यहाँ पर देखो प्लस का चार्ज है, यानी कि इलेक्ट्रॉन की इस पर क्या है? कमी है। क्या है? कमी है। तो ये कहाँ जाएगा? जहाँ इलेक्ट्रॉन होंगे वहीं तो जाएगा। तो ये इलेक्ट्रॉन मान लो इधर शिफ्ट हो गए, तो इस पर कैसा आ जाएगा? माइनस का चार्ज, यानी कि दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएंगे। अब ये कहाँ लग जाएगा? इस वाले कार्बन पे जाके लग जाएगा, और इस पर कैसा आ जाएगा आपका? प्लस का चार्ज आ जाएगा। तो इस प्रकार जो प्रभाव आपको देखने को मिलेगा वो कैसा हो जाएगा आपका? प्लस ई इफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कैसा हो जाएगा? प्लस ई प्रभाव आपका देखने को मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा आपका है माइनस ई प्रभाव। माइनस ई प्रभाव ये कब होगा? कह रहा है जब पाई इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण उस अणु अणु में परमाणु, ठीक है, कोई अणु होगा उसमें अगले परमाणु पर होता है जिस पर आपका रिएजेंट यानी कि क्रियाकारक आकर नहीं जुड़ता। अब ये आपको ध्यान रखना है। जो प्लस हमारा प्लस आई ई इफेक्ट था उसमें क्या था? रिएजेंट आकर जुड़ रहा था, उसी पे इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर हो रहा था। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें माइनस ई प्रभाव की, तो उसमें इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण कहाँ होगा? उस परमाणु पर होगा जिस पर रिएजेंट आपका आकर नहीं लगेगा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, रिएजेंट आकर आपका नहीं लगेगा। तो यहाँ पर कार्बन और कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में आपका डबल बॉन्ड दे रखा है, प्लस आपका रिएजेंट कौन सा है? सी एन माइनस, ये आपका क्या है? रिएजेंट, क्रियाकारक। तो ये कहाँ लगेगा जाकर? उस परमाणु पर लगेगा जहां पर आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर नहीं होंगे, यानी कि इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर कहाँ होगा? उस परमाणु पर होगा जिस पर ये आकर नहीं लगेगा। मान लो अगर ये आकर यहाँ लग रहा है तो इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर इस पर नहीं होगा, अगर ये आकर यहाँ लग रहा है तो इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर इस पर नहीं होगा, अपोजिट होगा, जहाँ ये लगेगा उसके अपोजिट इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर होगा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। माइनस ई प्रभाव में, किसमें? माइनस ई प्रभाव में। मान लो मैं कहूँ अगर ये वाला जो आपका सी एन है वो कहाँ लग गया? ऑक्सीजन पे आके लग गया, तो अब इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएंगे? अपोजिट चले जाएंगे, ठीक है, कहाँ चले जाएंगे? कार्बन पे चले जाएंगे। और इसी के विपरीत अगर मैं कहूँ।
Carbon double bond oxygen plus C N, ये आपका क्या है, रिएजेंट। अगर मैं इसके विपरीत कहूँ कि ये जो सी एन है वो कहाँ लग रहा है, कार्बन पे आके लग रहा है, ठीक है। तो ये अगर कार्बन पे आके लग रहा है तो इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएंगे, ऑक्सीजन की ओर चले जाएंगे। कहाँ चले जाएंगे, ऑक्सीजन के, यानी कि रिएजेंट के विपरीत वाले एटम पे चले जाएंगे, ठीक है। तो ये कौन से प्रभाव को शो करेंगे, ये आपका शो करेगा माइनस आई प्रभाव को। किसको, इस पे आपका सी एन लग जाएगा और ये ऑक्सीजन पे कैसा आ जाएगा, आपका माइनस का चार्ज आ जाएगा। तो ये क्या शो करेगा, माइनस का ई इफेक्ट शो करेगा, ठीक है। माइनस ई यानी कि इलेक्ट्रोमेरिक कैसा हो जाएगा आपका, निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव। इससे पहले हमने जाना था मेसोमेरिक, उसके बाद इंडक्टिव इफेक्ट, ये तीनों आपके हो गए जो कि क्वेश्चन नंबर 22 में आपसे पूछे गए थे, इन पे टिप्पणी लिखने को। तो ये अलग से भी आ सकते हैं कि मेसोमेरिक इफेक्ट क्या होता है, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट क्या होता है आपका, और इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है, टिप्पणी लिखिए। तो ये आपको अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है, समझ लेना। I hope कि आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। Thank you.